जय माता दी दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। तो तुला राशि वालों, सावधान, हंसते खेलते घर में आग लगाएंगे आपके यह सबसे बड़े दुश्मन। दोस्तों, अगले 24 घंटे में जो घटना आपके जीवन में होने वाली है दोस्तों, मैं गारंटी देता हूं आज तक आपने ऐसा कभी सुना नहीं होगा। दोस्तों, पूरे 50 सालों के बाद ऐसी भयंकर घटना आपके जीवन में होने वाली है। दोस्तों, सच्चाई सुनकर आपकी भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। दोस्तों, तीन बड़े भयानक संकेत आपको मिलेंगे। इतना बड़ा शुभ संकेत आज से पहले आपको आपकी किस्मत ने कभी नहीं देखा होगा। आज यदि आपने इस वीडियो को मिस किया तो आप बहुत बदनसीब व्यक्ति होंगे और वह व्यक्ति बहुत पछताएगा। दोस्तों, एक बात और आपको बता दें कि आपके अगल बगल में जब कोई ना हो, आप तभी इस वीडियो को देखना, क्योंकि आपके दुश्मनों को यह राज पता नहीं लगना चाहिए। दोस्तों, यह कोई मामूली संकेत नहीं है। एक ऐसी महत्वपूर्ण जानकारी मैं आज आपको देने वाला हूं जिसे सुनकर आप आश्चर्यचकित हो जाएंगे। आपको इतने बड़े संकेत यह दिव्य शक्ति कई सालों से दे रही है। दोस्तों, अगले 24 घंटे में यदि आपने एक भी संकेत समझ लिया तो आपका जीवन पूरा बदल जाएगा। दोस्तों, आप बस यह तीन गलतियां मत करना, वरना आप शुभ फल प्राप्त नहीं कर पाओगे। दोस्तों, तीन बड़े दिव्य शक्तियां आपकी राह के सारे कटे दूर करने वाली हैं। आप बस उनके संकेत को समझ लीजिए। जब आप इनके इशारों को समझ जाओगे तो आपका किस्मत बदल जाएगा। लेकिन दोस्तों, पिछले कुछ सालों से आप इतने अनजान हैं कि आप कुछ समझ ही नहीं पाए। लेकिन बस अब और नहीं। आज दोस्तों, आपको जो सच्चाई बताने वाला हूं, यदि आपने उसे नजरअंदाज कर दिया तो दोस्तों आप जीवन भर पछताओगे, क्योंकि दोस्तों इतना बड़ा संकेत आज से पहले कभी नहीं मिला। दोस्तों, जो अगले 24 घंटे में होने वाला है, यह सब आपके अच्छे कर्मों का फल है। जी हां दोस्तों, आपने कुछ बहुत अच्छे कर्म किए होंगे जिसके कारण आपको यह शुभ मौका मिल रहा है। तो दोस्तों, आपको बता दें, हम हमेशा अपने मुश्किल समय में भगवान को तो याद करती ही हैं, लेकिन जब हमारे काम बन जाते हैं तब हम भगवान को भूल जाते हैं। लेकिन दोस्तों, अब परमात्मा आपको आपकी भक्ति का बहुत अच्छा फल देने वाले हैं। भगवान अब स्वयं आपकी सहायता करेंगे और आपके दुश्मनों का सर्वनाश कर देंगे। और आपके दुश्मनों ने जो कुछ आपसे छीन है, अब भगवान उसकी 10 गुना ज्यादा आपको लौटने वाले हैं। जो भी दुश्मन आपसे जलते हैं वह यह चमत्कार देखकर कांपने लगेंगे। जिन लोगों ने आपको गिरने की कोशिश करी थी, अब उन लोगों का जीना मुश्किल हो जाएगा। जी हां दोस्तों, बस आप तीन बड़ी गलती मत करना, आपकी जिंदगी बदल जाएगी। दोस्तों, आपका ग्रह में ऐसे योग बन गए हैं कि दोस्तों अब रातों रात आपकी जिंदगी और आपकी किस्मत बदलने वाली है। आपके नक्षत्र में जो भी दोष था वह सारे दोष अब दूर होने वाले हैं। आपकी कामयाबी के दरवाजे अब खुल चुके हैं। बस आपको सही रास्ता चुना है। यदि आपने सही रास्ता अपना लिया तो दोस्तों आप इतने आगे निकल जाएंगे कि आपके दुश्मन कभी सपने में भी नहीं सोच सकते आपको रोकने का।
जी हाँ दोस्तों, ध्यान रहे, चुपचाप आप अकेले देखना। तो आइए अब आप सभी का कीमती वक्त गवाए बिना वीडियो की शुरुआत करते हैं। गुरुजी के एक छोटे से चमत्कारी उपाय से। मित्रों, हर बिगद्धा काम बनने लगेगा। बस करना होगा यह छोटा सा उपाय। यदि बार बार काम बिगड़ाच रहे हैं तो आपको घर में श्यामा तुलसी का पौधा लगाना चाहिए और संध्या के समय तुलसी के पौधे के नीचे शुद्ध घी का दीपक जलाना चाहिए। जब तक समस्या का समाधान न हो जाए, यह उपाय पूरी श्रद्धा से कर सकते हैं। मित्रों, इस उपाय को करने से आपके बिगड़े काम बनने लगेंगे और जीवन में सफलता की प्राप्ति होगी। तो आइए, अब आप सभी का कीमती वक्त गवाए बिना वीडियो की शुरुआत करते हैं। मित्रों, बता देते हैं कि हर एक काम पर बारीकी से ध्यान देने की सलाह आपको दी जाती है, क्योंकि इस वक्त अवसर चारों तरफ से बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। आपका व्यक्तित्व निखरेगा मित्रों, और आपको अपनी प्रतिभा और योग्यता को साबित करने का अवसर मिलेगा। आपके व्यक्तित्व में एक अलग ही निखार आप पाएंगे। साथ ही मित्रों, बहुत ज्यादा मानसिक दबाव और थकान परेशानी की वजह बन सकता है, तो सेहत को ठीक बनाए रखने के लिए जितना ज्यादा हो सके आपको पर्याप्त आराम करना है। मित्रों, आपको आर्थिक परेशानियों का सामना इस वक्त करना पड़ सकता है, तो आज ही मुमकिन है कि आप जरूरत से ज्यादा खर्च करें या आपका बटुआ भी खो सकता है। तो ऐसे मामलों में सावधानी की कमी आपको नुकसान पहुंचा सकती है। मित्रों, आपको बता देते हैं कि जरूरत से ज्यादा खर्च नहीं करना है। यदि किसी चीज को आप लेना चाहते हैं तो पहले अपने घर में झांक कर देख लें कि वह चीज पड़ी है या नहीं, क्योंकि अगर आपके पास पहले से ही वह वस्तु उपलब्ध है तो आप उसे पुनः खरीद कर बेकार का खर्चा करेंगे। साथ ही मित्रों, ऐसा कोई जिसे आप जानते हैं मित्रों, उसके द्वारा आपको आर्थिक मदद मिल सकती है। आर्थिक मामलों में जरूरत से ज्यादा गंभीरता से आपको मित्रों मन को मारना है और घर में थोड़ा बहुत तनाव भी पैदा होगा, तो सावधान रहिए, क्योंकि प्यार में पड़ना आपके लिए दूसरी कठिनाइयां खड़ी कर सकता है। इस वक्त आपको किसी के भी प्यार में नहीं पड़ना है, अपने काम से मतलब रखना है। बदलते समय के साथ कदमताल करने के लिए नई तकनीक से तालमेल बिठाना महत्वपूर्ण रहेगा और अपने समय की कीमत समझें। उन लोगों के बीच रहना जिनकी बातें आपके समझ में नहीं आती हैं गलत है, क्योंकि आपके विचार उनसे नहीं मिलेंगे और जब विचारों का आदान प्रदान नहीं होगा तो विवादों की स्थिति बनेगी। मित्रों, ऐसा करना भविष्य में आपको परेशानियों के अलावा कुछ नहीं देगा। आपकी व्यस्ततम दिनचर्या के चलते आपका जीवन साथी आपके ऊपर शक कर सकता है, लेकिन समय के अंत तक वह आपकी बात समझेगा और आपको गले लगाएगा।
मित्रों, बता देते हैं कि जल प्रधान वस्तुओं का सेवन करना हेल्थ के लिए अच्छा रहेगा, इसलिए जितना ज्यादा हो सके जिन फलों में या जिन खाने में खाने की मात्रा अधिक हो उसका सेवन करें। जब सेहत से जुड़ा मामला हो तो खुद को अनदेखा नहीं करना चाहिए और सावधानी बरतनी चाहिए। केवल एक दिन को नजर में रखकर जीने की अपनी आदत पर काबू करें और मित्रों, जरूरत से ज्यादा वक्त और पैसा मनोरंजन पर खर्च न करें। मित्रों, सोच सही है कि अपना हर दिन ऐसे जियो जैसे कि आखिरी हो, लेकिन थोड़ा सा अपनी हद में रहकर या बेकार के जो शौक पाल रखे हैं आपने, इन शौक पर थोड़ा सा कंट्रोल रखिए। शाम के समय अपने जीवन साथी के साथ बाहर खाना या फिल्म देखना आपको सुकून देगा और खुशमिजाज बनाए रखेगा। आपके प्यार की कली चटक कर फूल बन सकती है। अपनी नौकरी से चिपके रहिए और दूसरों से उम्मीद मत कीजिए कि वे आकर आपकी मदद करेंगे। ये ऐसा समय है जब आप खुद को समय देने की कोशिश करते रहेंगे, लेकिन आपको अपने लिए समय नहीं मिल पाएगा। आपको अपनी नौकरी को पकड़कर रखना है, क्योंकि दुश्मन तो घात लगाए बैठे ही हैं कि कब आप नौकरी को त्यागें और वे कब्जा करें। मित्रों, विवाह के बाद कई बातें जरूरत से आगे बढ़कर अनिवार्य हो जाती है, तो कुछ ऐसी ही बातें आपको व्यस्त रख सकती है और भीगे बादामों का सेवन करने व बांटने से नौकरी और बिजनेस में तरक्की होगी। आपका बच्चों जैसा भोला स्वभाव फिर सतह पर आ जाएगा और आप शरारती मनोदशा में होंगे। ध्यान से। और मित्रों, बता देते हैं कि आपका यह जो भोला भाला स्वभाव है, इसका नाजायज फायदा आपके दुश्मन उठा सकते हैं। परिवार के किसी सदस्य के बीमार पड़ने की वजह से आपको आर्थिक परेशानी आ सकती है। हालांकि इस वक्त आपको धन से ज्यादा उनकी सेहत की चिंता करनी चाहिए और घर के किसी सदस्य के व्यवहार की वजह से आप परेशान रह सकते हैं। आपको उनसे बात करने की जरूरत है। दोस्ती में प्रगाढ़ता के चलते रोमांस का फूल खिल सकता है और रचनात्मक काम में लगे लोगों के लिए सफलता से भरा यह समय रहेगा, जिन्हें वह शोहरत और पहचान मिलेगी जिसकी उन्हें एक अरसे से तलाश थी। यात्रा और भ्रमण वगैरह न सिर्फ आनंददायक सिद्ध होंगे बल्कि काफी शिक्षाप्रद भी रहेंगे और दिन और समय वाकई रोमानी है। बढ़िया खाने, महक और खुशी के साथ आप अपने हमदम के साथ बेहतरीन समय बिता सकते हैं। मित्रों, शारीरिक बीमारी के सही होने की काफी संभावनाएं हैं। शारीरिक बीमारी आपसे कोसों दूर रहेगी और इसके चलते आप शीघ्र ही खेलकूद में हिस्सा ले सकते हैं। आप अपने घर के वरिष्ठ जनों से पैसे की बचत करने को लेकर कोई सलाह ले सकते हैं और उस सलाह को जिंदगी में जगह भी दे सकते हैं। परिवार की स्थिति वैसी नहीं रहेगी जैसी आप सोचते हैं। घर में किसी बात को लेकर कलह होने की संभावना है तो ऐसी स्थिति में खुद पर काबू रखें। सारी दुनिया की मदहोशी उन खुशनसीबों के बीच सिमट जाती है जो प्यार में हो। जी हां जी, आप वही खुशनसीब हैं। काम को मनोरंजन के साथ न मिलाए। अगर आपके पास हालात से उबरने के लिए दृढ़ इच्छा शक्ति है तो कुछ भी संभव नहीं है।
मित्रों, विवाह एक दैवी आशीर्वाद है और आप इसका अनुभव कर सकते हैं। लड्डू अथवा बूंदी का प्रसाद किसी धर्म स्थान में बांटने से नौकरी व बिजनेस में उन्नति होगी। किसी सज्जन पुरुष की देवी बातें आपको संतोष और ढांढस बनाएगी। इस राशि के कुछ लोगों को जमीन से जुड़े किसी मुद्दे पर खरा उतरने की सलाह है। मित्रों, धन खर्च करना पड़ सकता है। तल्ख बर्ताव के बावजूद आपको जीवन साथी का सहयोग मिलेगा। जाहिर तौर पर रोमांस के लिए पर्याप्त मौके हैं, लेकिन ऐसा बहुत कम समय के लिए है। आप में बहुत कुछ हासिल करने की क्षमता है, इसलिए अपने रास्ते में आने वाले सभी मुद्दों को झट से दबोच लें। आपका खाली समय या तो मोबाइल पर बीतेगा, या फिर टीवी देखने में बीतेगा, या फिर कोई वेब सीरीज देखने में बीतेगा। इससे आपके जीवन साथी को आपसे खिन्नता भी होगी, क्योंकि आप उनसे बात करने में कोई दिलचस्पी नहीं दिखाएंगे। वक्त मिला है अपनों के साथ बांटिए, अपनों के बीच रहिए। मित्रों, जीवन साथी के साथ बहुत खर्चा कर सकते हैं, बावजूद इसके आप इस वक्त का पूरा लुत्फ उठा पाने में सक्षम रहेंगे। और मित्रों मित्रों तकनीक के उपयोग से व्यवसाय के विस्तार की योजना बनाएंगे। नौकरी करने वाले जातकों को उच्च पद की प्राप्ति होने की संभावनाएं बन रही हैं और आमदनी संतोषजनक रहेगी। किसी मित्र की बातों की वजह से मन खराब हो सकता है और स्वभाव में थोड़ा चिद्दा चिद्दापन हो सकता है। इसलिए मित्रों, क्रोध पर नियंत्रण रखकर अपने कार्य पर ही फोकस करें और सायंकाल के समय परिवार के साथ मांगलिक कार्यक्रमों में जाने का अवसर मिलेगा। मित्रों और भाइयों की मदद से किसी बड़े अधिकारी की मदद प्राप्त होगी और सरकारी कार्य पूरे होते नजर आएंगे। सुख संपत्ति का विस्तार होगा और परिवार में सुख शांति का वातावरण बना रहेगा। माता से रिश्तों में सुधार आएगा और किसी बुजुर्ग से धन प्राप्ति हो सकती है। जी हां मित्रों, पारिवारिक जीवन में सरसता बनी रहेगी, लेकिन पारिवारिक खर्चों पर नियंत्रण जरूर रखें और सायंकाल के समय किसी कला संगति का आनंद मिलेगा। लव लाइफ में अपने व्यवहार पर संयम रखें, अन्यथा रिश्तों में दरार आ सकती है। छात्र जो हैं अपने समय का सदुपयोग करेंगे और नए ज्ञान का अनुभव प्राप्त करेंगे। जी हां मित्रों, नौकरी बदलने के बारे में योजना बना रहे हैं तो समय बहुत ही अनुकूल है और इस परिवर्तन में आपकी उन्नति भी होगी। मामा पक्ष से धन प्राप्ति के योग बन रहे हैं और नौकरी में अधिकारी आपके कार्य से प्रसन्न होंगे, जिससे उच्च पद की प्राप्ति का योग बन रहा है। संतान की ओर से सुखद समाचार मिलेगा। मकान लेने की दिशा में किए गए निवेश लाभ देंगे, लेकिन दस्तावेजों का विशेष ध्यान रखें। मित्रों, परिवार में रहन सहन, खान पान का स्तर बढ़ेगा और नए वस्त्रों के प्रति आपका रुझान बढ़ेगा। नौकरी व व्यवसाय में साझेदारों और साथियों का बहुत ही बढ़िया सहयोग मिलेगा, लेकिन आपको आराम का त्याग करना पड़ेगा और संतान के कार्य क्षेत्र में उन्नति होने से सुख में वृद्धि होगी और कहीं से कोई उपहार भी मिल सकता है। मित्रों का सहयोग मन से निराशा का भाव खत्म करेगा और सायंकाल के समय छात्रों का अध्ययन पठन पाठन में लगेगा।
व्यापारी वर्ग के लिए यह समय नए उत्पादों को व्यापार में शामिल करने का है। जी हां मित्रों मित्रों के सहयोग से सभी व्यवसाय के नए स्रोत बनेंगे और घर में मांगलिक कार्यों के आयोजन से मन में प्रसन्नता रहेगी, लेकिन व्यवस्था भी बढ़ेगी। कार्यक्षेत्र में आमदनी बढ़ने के योग बन रहे हैं और किसी बुजुर्ग की मदद से अकस्मात बड़ी मात्रा में पैसा हाथ लगेगा। मित्रों, कानूनी मामलों से संबंधित फैसला आपके पक्ष में आने की संभावनाएं बन रही हैं। वहीं छात्रों को आर्थिक सहयोग मिलने के योग बन रहे हैं। कार्यक्षेत्र में आज आपको का D D D D H I मेहनत करनी पड़ सकती है, लेकिन साथियों का सहयोग मिलता रहेगा और आय में भी यथोचित वृद्धि होगी। संतान पक्ष से भी उच्च शिक्षा, शोध आदि में सार्थक परिणाम मिलेंगे। जी हां मित्रों, भाइयों के सहयोग से कोई पुरानी रंजिश समाप्त हो सकती है। पिता के मार्गदर्शन से आर्थिक उन्नति होगी और आभूषण से जुड़े व्यापारियों को लाभ होगा। मित्रों, कार्य क्षेत्र में आपकी इच्छा के विरुद्ध कोई कार्य मिल सकता है, जिससे आप असहज हो जाएंगे और परिवार में सुख शांति तो बनी रहेगी, लेकिन अनियोजित खर्च बढ़ सकते हैं। यदि आप नौकरी करते हैं तो अधिकारियों का सहयोग मिलेगा, जिससे आपका प्रोजेक्ट पूरा होगा। मित्रों, धार्मिक साहित्य पढ़ने में आपकी रुचि बढ़ेगी और कुछ समय सामाजिक आयोजन में भी बीतेगा। छात्रों की व्यवहारिक सोच में उन्नति होगी। अपने अनुभवों की मदद से प्रतियोगी परीक्षा में आ रही समस्याओं का समाधान भी ढूंढेंगे। सामाजिक ख्याति का विस्तार होगा और बेरोजगार युवाओं की तलाश पूरी होगी। माता का सानिध्य व आशीर्वाद विशेष रूप से फलीभूत होगा और संतान पक्ष से और बौद्धिक क्षेत्र में सुखद परिणाम मिलने से प्रतिष्ठा बढ़ेगी। सायंकाल के समय संपत्ति से भी कुछ आय हो सकती है और बड़े लोगों की मदद से अटके हुए धन की प्राप्ति होगी। जी हां मित्रों, कार्य क्षेत्र में बदलाव होने से आपकी कार्यशैली में भी बदलाव होगा और मेहनत अधिकता रहेगी। विदेश में नौकरी करने वाले जातकों को घर लौटने का मौका मिल सकता है। बातचीत के दौरान वाणी और व्यवहार पर संयम रखें, अन्यथा भाइयों में वैचारिक मतभेद उत्पन्न हो सकते हैं, जिसकी वजह से किसी संपत्ति को लेकर परिवार में विवाद की स्थिति बन सकती है। सायंकाल के समय निकट यात्रा के योग्य बन रहे हैं। साथ ही वीडियो को लाइक अवश्य करें। मेरे घर में पैसों का मामले हो सकते हैं, जिसकी वजह से किसी संपत्ति को लेकर परिवार में विवाद की स्थिति बन सकती है। सायंकाल के समय निकट यात्रा के योग बन रहे हैं और आगे आने वाले कुछ दिन स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें। मित्रों, राजनीति से संबंधित जातकों के प्रभाव क्षेत्र में विस्तार विस्तार होगा और जन समर्थन भी अच्छा मिलेगा। नौकरी छोड़ने वाले नए कार्य की रूपरेखा बनाएंगे और अपना कुछ कार्य शुरू करने की योजनाएं तैयार करेंगे।
बौद्धिक कार्यों में व लेखन आदि से जुड़े जातकों की भी आय बढ़ सकती है, लेकिन क्रोध से बचे रहें। जी हाँ मित्रों, आपके भाग्य उदय होगा और धन लाभ के साथ साथ आपके कृत्य की बुद्धि होगी। आपको शत्रुओं से मुक्ति मिलेगी और जीवन साथी की सफलता मिलने से हर्ष होगा। जी हाँ मित्रों कार्य क्षेत्र में किसी और की वजह से काम बिगड़ सकता है और अधिकारीगण आप पर क्रोध कर सकते हैं, लेकिन साथियों का सहयोग मिलता रहेगा। धार्मिक कार्यों में अव्यवस्था बढ़ेगी और सामाजिक संस्था से जुड़कर लोगों की मदद के लिए आगे आएंगे। व्यापारी वर्ग की संपत्ति का विस्तार होगा और उस संपत्ति से आय में वृद्धि होगी। जीवन साथी से वैचारिक मतभेद उत्पन्न हो सकते हैं, इसलिए मित्रों क्रोध से बचें और सायंकाल के समय धार्मिक आयोजन में साझेदारी या धार्मिक यात्रा हो सकती है। मित्रों, कई दिनों से चली आ रही परेशानियों से मुक्ति मिलेगी। धर्म कर्म के प्रति आपकी आस्था बढ़ेगी और संपत्ति के सुधार व रख रखाव में खर्च बढ़ सकता है। मित्रों, कुछ निकट के मित्रों रिश्तेदारों का आगमन आपके घर हो सकता है और संपत्ति से भी आय के नए स्रोत विकसित होंगे। देश देशांतर से शुभ समाचार मिलने के योग बन रहे हैं। वहीं दूसरी ओर राजनीति में बढ़ते जनसंपर्क का लाभ उठाएंगे। आज यदि संपत्ति या व्यवसाय में निवेश करेंगे तो लाभ होगा और माता के स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें। जैसे जैसे आप प्रेम की दुनिया में कदम आगे बढ़ा रहे हैं, वैसे वैसे आप खुश और उत्साहित महसूस कर रहे हैं। आप अपने जीवन से भी संतुष्ट और प्रसन्न हैं। हर समय है अपने आकर्षण से सबका दिल जीतने और नए रिश्ते बनाने का। आज का दिन आपके लिए भाग्य के दृष्टिकोण से अच्छा रहने वाला है। संतान को शिक्षा में अच्छी सफलता मिलने की संभावना है। आप छोटे बच्चों की फरमाइशों को पूरा करेंगे, जिससे उनके चेहरे पर खुशी आएगी। आपका कोई उलझा हुआ काम सुलझता दिख रहा है। आपको अपने करियर पर पूरा फोकस बनाए रखने की आवश्यकता है। आपको विरोधियों की चालों में आने से बचना होगा। संतान की तरक्की में यदि कुछ बाधाएं आ रही थीं तो वह दूर होती दिख रही हैं। विद्यार्थियों को बौद्धिक व मानसिक बोझ से छुटकारा मिलेगा। शेयर मार्केट में निवेश करने वाले लोगों के लिए दिन अच्छा रहेगा। आज का दिन आपके लिए मन मुताबिक लाभ दिलाने वाला रहेगा। यदि आप कार्यक्षेत्र में किसी नई योजना की शुरुआत करेंगे तो वह भी आपके लिए अच्छी रहेगी। आपको आर्थिक मामलों में सावधान रहने की आवश्यकता है। आपके भौतिक साधनों में वृद्धि होगी और आप किसी नए वाहन को घर लेकर आ सकते हैं। माताजी की ओर से आपको कोई खुशखबरी सुनने को मिल सकती है। जीवन साथी से संबंधों में यदि कुछ कटुता चल रही थी तो वह भी दूर होगी। आप अपनी आय को बढ़ाने की कोशिश में लगे रहेंगे, जिसमें आपको सफलता भी अवश्य मिलेगी।